Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों आप लोगों को मैंने बता दिया था 202, 203, 210 के पास भी ये जा रहा था स्टॉक। आप लोगों को जब मैंने वीडियो अपलोड करके एक ही बात बताया था, बस आप एंट्री कर लीजिए, आपका एग्जिट होगा 230, 240 लेवल्स के पास। मैंने आपको बार बार एक ही बात कह रहा था कि बस आप एंट्री करिए, एंट्री करिए, एंट्री करिए। देखिए उसका रिजल्ट आज के दिन आप देख सकते हैं, ये पूरा का पूरा 230 लेवल्स क्लोज करते हुए 233 का हाई मारा है आज के दिन। देखिए दोस्तों, मैं कभी भी आप लोगों को एंट्री और एग्जिट लेवल्स बताता हूं तो वहां एंट्री कर लीजिए, और जो एग्जिट लेवल बताता हूं वहां भी एग्जिट कर लीजिए। देखिए पूरा का पूरा ट्वेंटी एट रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ है दोस्तों, अगर आप मेरे वीडियो को या मेरे एंट्री और एग्जिट लेवल को फॉलो करे होंगे तो। देखिए जो मेरे पिछले वीडियो में आप लोगों को intraday tips भी दिया था वो उसके दूसरे दिन पूरे के पूरे अचीव हो चुके हैं। वही दिन मैंने आप लोगों को चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दिया कि इसके अंदर जो मूवमेंट आने वाला है वो बाइंग का ही मूवमेंट आने वाला है, आप सेलिंग मत करिए। देखिए पूरे के पूरे टारगेट अचीव हो चुके हैं। आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों जो मैंने पिछला वीडियो अपलोड किया था उसमें भी आप लोगों को बस एक ही बात बता रहा था कि एंट्री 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 एग्जिट होगा 230 से लेकर 240 लेवल्स तक। देखिए बार बार यही बता रहा था, वो वही जगह पूरा क्लोज होके चल रहा है आज के दिन ये स्टॉक। आप चाहे तो मेरा पिछला वीडियो जाके देखिए, स्टार्टिंग से मत देखिए, चार्ट एनालिसिस करते हुए मैंने जो आपको टारगेट्स बताई है वही टारगेट्स देखिए। देखिए पूरे के पूरे टारगेट्स अचीव हो चुके हैं, आपने फॉलो किया है तो जो मैंने आपको टारगेट्स दिए थे देखिए आपको पूरा का पूरा 28 से लेके 29 रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ है दोस्तों इस स्टॉक के अंदर। देखिए फिर से इसके अंदर छोटा सा मूवमेंट है, छोटा सा रिवर्सल है, नो एक्शन स्टार्ट कर दिया है इस स्टॉक ने, तो इसके अंदर छोटा सा पैनिक सिचुएशन बनता हुआ हम लोग आगे भी देख सकते हैं। पर आप क्या करिए, बस इसके अंदर बाइंग का ही फेस लेके चलिए, क्योंकि इसके अंदर बाइंग में ही अच्छा सा अच्छा मूवमेंट आने वाला है। देखिए वो बाइंग का मूवमेंट कैसे आने वाला है मैं वो आपको आगे चल के वीडियो में बता दूंगा चार्ट एनालिसिस करते हुए। उससे पहले जो आज के दिन इसने मूवमेंट पकड़ी है उस मूवमेंट के बारे में बात करूंगा। आज का दिन है सेकेंड जुलाई 2020, आज का डे है थर्सडे। इन इंडिया बुल्स का क्लोजिंग प्राइस है 225.30 पैसा। आज इसने डे हाई मारा है 233.00 एंड डे लो मारा है 221.55 पैसा। देखिए दोस्तों जो इसके अंदर रिवर्सल आया है ये शाम होते होते हुआ आया है, क्योंकि इसके अंदर मैंने आपको जो बता दिए थे टारगेट लेवल्स वो पूरे सुबह वही उस पर ज़्यादातर लोगों का चार्ट एनालिसिस पे वही टारगेट्स थे दोस्तों। इसके लिए जो टारगेट्स एक बार अचीव हो जाते ही ज़्यादातर लोग इसके ऊपर सेलिंग करना स्टार्ट कर दिया था। इसके लिए शाम होते होते हम लोगों को यह डे लो मिलके क्लोजिंग प्राइस पे इसने क्लोजिंग दिया है 225.30 पैसा। देखिए दोस्तों ज़्यादातर लोग यानी जो चार्ट एनालिसिस करते हैं उन लोगों का भी एक ही टारगेट होता है, एक ही लेवल होता है, उसके बाद रिवर्सल यानी सेलिंग स्टार्ट हो जाती है। देखिए मैं भी आपको जो लेवल्स टारगेट्स बताता हूँ वो अचीव होने के बाद ही इसके अंदर रिवर्सल आता है, उससे पहले इस स्टॉक के अंदर रिवर्सल नहीं आता। अब ये स्टॉक नहीं दोस्तों, मेरे पूरे के पूरे स्टॉक जो मैं आपको वीडियो अपलोड करके बताता हूँ पूरे के पूरे देखिए टारगेट्स होने के बाद ही रिवर्सल आते हैं, उससे पहले स्टॉक के अंदर रिवर्सल नहीं आता। अभी भी इसके अंदर कुछ नए एंट्रीज एग्जिट लेवल्स बता रहा हूँ और आगे चल के बताऊंगा, तो चलिए दोस्तों मैंने आपको पहले भी बता दिया था, अभी भी बता रहा हूँ, इसके अंदर फिर से रिवर्सल आएगा ही आएगा। आप पैनिक मत होइए, पैनिक होकर स्टॉक को सेल मत कीजिए, क्योंकि मैंने आपको पहले भी 180, 190 के लेवल्स के पास भी बता दिया था, 230, 240 के लेवल्स आने वाले हैं। अब देखिए इधर ये 230 के लेवल्स दो बार दोस्तों, दो बार क्लोज करते हुए चला है, उसके बाद ये स्टॉक नीचे जाता हुआ देखा। मैंने आपको ये भी बात बता दी कि इसके अंदर रिवर्सल आएगा ही आएगा, बहुत बढ़िया सा रिवर्सल आएगा, यानी बहुत ज़्यादा रिवर्सल आएगा। उसके बाद जो मैं आपको एंट्री बताता हूँ वहाँ आप एंट्री करिए, फिर से एग्जिट करिए। मैंने आपको ये बात भी बताई थी, देखिए मैंने आपको वीडियो अपलोड करके बता दिया था, 204, 208 लेवल के पास भी आप लोगों को बता दिया था कि बस इसके अंदर आपका क्या होगा, एंट्री होगा, बस एंट्री होगा, एग्जिट होगा 230 लेवल्स के पास। देखिए इसने दो बार यानी देखिए कल के दिन और आज के दिन भी 230 लेवल्स के पास इसने पूरा का पूरा अचीव होके ही रिवर्सल लिया है। आज के दिन भी देखिए 230 का टारगेट अचीव होने के बाद ही रिवर्सल लिया है। देखिए इसके अंदर फिर से कांस्टेंट लेवल स्टार्ट हो गया है, वो कैसा हो गया मैं आपको बताता हूँ। ज़्यादातर देखिए ये स्टॉक यही लेवल के अंदर ट्रेड कर रहा है, तो इसका कारण एक ही होगा, ये आगे चल के समय में नीचे जाने वाला है, यानी थोड़ा सा थोड़ा रिवर्सल दोस्तों, बहुत बड़ा रिवर्सल भी नहीं, मैं आपको डरा रहा नहीं हूँ, पैनिक भी नहीं कर रहा हूँ, छोटा सा छोटा रिवर्सल आने वाला है। जब आप क्या करिए, आप मेरा सजेशन एक ही है, स्टॉक को रीबाई करिए, यानी आप जितना भी क्वांटिटी बाई करके चल रहे हैं आज के दिन हंड्रेड थाउजेंड कितना भी करके चल रहे हैं, ये स्टॉक फिर से two nought eight, two ten, two twenty levels के पास भी जाता हुआ तो उसका आधा सा आधा स्टॉक खरीदिए, उसका एवरेज बनेगा वो दोनों के बीच आप किधर भी स्टॉक को बाय कर चुके हो उसके ऊपर जाने लगा तो आपको डबल प्रॉफिट होने लगेगा दोस्तों, डबल प्रॉफिट। देखिए मैं आपको कभी भी प्रॉफिट के बारे में बात करता हूँ, नुकसान के बारे में आप लोगों को मैं बताता ही नहीं अपने हर वीडियो के अंदर, क्योंकि मैं जो आपको टारगेट लेवल्स देता हूँ वो पूरे के पूरे अचीव हो जाते हैं, उसके बाद ही स्टॉक के अंदर रिवर्सल आता है। देखिए दोस्तों आपके बारे में नहीं बात कर रहा हूँ, मैं दूसरों के बारे में बात कर रहा हूँ। जब मैं बात करने वाली बात है वो देखिए आप ज़्यादातर लोग जो मैं आपको टारगेट बताता हूँ वो बताता हूँ और इसके अंदर जो एंट्री एग्जिट बताता हूँ आप वहीं एंट्री एग्जिट कर लीजिए, क्योंकि जो पूरे के पूरे अचीव हो जाते हैं। लालच मत करिए, आप तो नहीं करेंगे, जो दूसरे लोग हैं उन लोगों के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। देखिए लालच मत करिए, लालच करने से स्टॉक मार्केट के अंदर नुकसान ही होता है। टाइम पे एंट्री लीजिए, टाइम पे एग्जिट करिए स्टॉक के अंदर, जो मैं आपको दे देता हूँ।
ये मेरा telegram channel दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है दोस्तों, जाइए लिंक को हिट कर लीजिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा telegram channel. दोस्तों मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों को नो लॉस स्ट्रैटेजी समझाता हूँ। इस वीडियो में भी आप लोगों को नो लॉस स्ट्रैटेजी समझा दूंगा। उससे पहले आप लोगों को टारगेट समझा दूंगा। देखिए दोस्तों, आप टारगेट नहीं सुनना चाहते हैं तो आप 30 या 40 सेकंड के लिए वीडियो को स्किप कर लीजिए, फॉरवर्ड कर लीजिए, आप आ जाएंगे डायरेक्ट नो लॉस स्ट्रैटेजी पे। चलिए अब मैं आ जाता हूँ टारगेट्स के ऊपर। आज का दिन है दोस्तों सेकेंड जुलाई 2020, आज का डे है थर्सडे। इंडियन बुल्स का क्लोजिंग प्राइस है 225.30 पैसा के पास। ये जो मैं टारगेट निकाला हूँ यानी कल के लिए निकाला हूँ थर्ड जुलाई फ्राइडे 2020 के लिए। बाइंग साइड पे एक्सपेक्टेड प्राइस है मेरा 227। कल के दिन ये प्राइस पे ओपनिंग हुआ, अगर नीचे कहीं भी ओपनिंग होकर इस लेवल के पास जाता हुआ दिखा तो पहला टारगेट ले ले सकते हैं 230, सेकंड टारगेट होगा 232, स्टॉप लॉस के साथ चलिए 222 के पास। मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस है सेलिंग साइड के लिए 222। कल के दिन इधर ओपनिंग हुआ, अगर ऊपर कहीं भी ओपनिंग होकर नीचे जाता हुआ इस लेवल के पास दिखा तो आप सेलिंग साइड ले सकते हैं। सेलिंग का पहला टारगेट होगा 219, सेकंड टारगेट होगा 216, स्टॉप लॉस के साथ चलिए 227 के पास। अब मैं आ जाता हूँ नो लॉस स्ट्रैटेजी पे दोस्तों। चलिए अब मैं आपको समझा देता हूँ कि इसके अंदर आपको कैसे एंट्री और कैसे एग्जिट होना चाहिए टारगेट्स के जगह और स्टॉप लॉस के जगह। देखिए बस आप एज्यूम करिए कल के दिन आप 100 बाई कर रहे हैं, 200 बाई कर रहे हैं, 300, आप 300 भी क्वांटिटी बाई कर रहे हैं तो आपके हिसाब से आपका क्वांटिटी हो गया 100% क्वांटिटी दोस्तों। तो आप क्या करिए, पहले टारगेट पे आप 75%, सेकंड टारगेट पे 25% लगा लीजिए। इसमें क्या होगा, अगर पहला टारगेट अचीव हो गया तो 75%, सेकंड टारगेट अचीव हो गया तो आपको 25%। पर आप ये दोनों को क्लब करके देखिए टारगेट्स को, आपको पूरा 125% का प्रॉफिट होगा दोस्तों। वो कैसे होगा 125%, देखिए अगर आप पहले क्वांटिटी पे ही आपका पहले टारगेट पे ही आपका 100% क्वांटिटी लगा देते हैं तो आपको पूरा 100% प्रॉफिट होगा। अगर सेकंड टारगेट पे आप 100% लगाते हैं तो आपको 100% प्रॉफिट होगा। पर देखिए मैं आपको रिस्क लेने के बारे में नहीं कहता हूं, क्योंकि ज़्यादातर सेकंड टारगेट जाते हुए स्टॉक रिवर्सल लेता है, पर 90% देखिए दोस्तों सेकंड टारगेट को अचीव हो जाता है। आप क्या करिए, सेकंड टारगेट पे स्टॉक अचीव नहीं हुआ है आपका 25% का क्वांटिटी, तो आप क्या करिए वो 25% के क्वांटिटी को पहले टारगेट पे लगा लीजिए, आपको होगा पूरा 100% का प्रॉफिट। इसमें आपको और एक बात बताता हूँ, प्रॉफिट प्रॉफिट ही नहीं बताता हूँ, नुकसान के बारे में बताता हूँ कि अगर देखिए टारगेट्स अचीव नहीं होने से पहले स्टॉप लॉस भी अचीव हो गया तो आपको कम से कम नुकसान होगा, पर आपका कैपिटल ख़त्म नहीं होगा। देखिए दोस्तों ज़्यादातर स्टॉक मार्केट से लोग कैसे एग्जिट होते हैं, बस बाइंग लगाते हैं, सेलिंग लगाते हैं, एक्सपेक्टेड प्राइस नहीं पता है, टारगेट नहीं पता है, स्टॉप लॉस नहीं पता है, डायरेक्ट स्टॉक मार्केट में घुस जाते हैं और लगा देते हैं पैसे, जो ऊपर जा रहा है उस पर लगा देते हैं बाइंग, जो नीचे जा रहा है उस पर लगा देते हैं सेलिंग। इसमें क्या होगा दोस्तों, कैपिटल तो आधा का आधा खत्म होगा, इसमें एक दो दिन तो प्रॉफिट होगा, उसके बाद महीने भर तो नुकसान होते ही रहेगा और वो लोग स्टॉक मार्केट से एग्जिट हो जाएंगे, बोलेंगे कि अरे स्टॉक मार्केट सुट्टा बाजार है, गैम्बलिंग है, ढिमका ढिमका बातें करेंगे। आप वो भरोसा मत करिए, आपके खुद का एक्सपेक्टेड प्राइस होगा, आपका खुद का टारगेट्स एंड स्टॉप लॉस होंगे, आप उस पर भी चलना चाहते हैं तो आप मेरा स्ट्रैटेजी लेके चलिए। आपको टारगेट भी पता नहीं है, स्ट्रैटेजी भी पता नहीं है, तो आप मेरे टारगेट्स और स्ट्रैटेजी पे चल सकते हैं। कल के दिन ये बाइंग साइड जाएगा तो ये वाले टारगेट्स अचीव हो जाएंगे, सेलिंग साइड जाएगा तो ये वाले भी टारगेट्स अचीव हो जाएंगे। दोस्तों आज के दिन मेरे तरफ से इतना ही है, धन्यवाद। Thank you for watching my video.